सुमध्यान बच्चों, आ, आपकी पाठ्य पुस्तक चंद्रापीड कथा का के लेखक महाकवि बाणभट्ट जी हैं, जिनका जीवन परिचय एवं गद्य शैली आदि के विषय में आपको बताना चाहूँगी। इंटर में आप लोग चंद्रापीड कथा का उत्तरार्ध भाग पढ़ेंगे। पूर्वार्ध भाग आपने फ़र्स्ट ईयर में पढ़ा है। बाणभट्ट के विषय में, बाणभट्ट के जीवन के विषय में कहा जाता है कि ये बाणभट्ट संस्कृत के प्रथम गद्यकार के रूप में जाने जाते हैं। इनके जीवन एवं काल के विषय में कोई संदेह नहीं पाया जाता है। कादम्बरी की भूमिका में तथा हर्षचरित के प्रथम दो उच्छ्वासों में बाणभट्ट ने अपने वंश के संबंध में बताया है। जीवन परिचय। कहते हैं कि सोन नदी के तट पर स्थित प्रीतकूट नाम के गाँव में वात्स्यायन गोत्रीय विद्वान ब्राह्मण कुल में बाणभट्ट जी ने जन्म लिया था। बाणभट्ट अपने वंश का उद्भव सरस्वती तथा दधीच के पुत्र सारस्वत के चचेरे भाई वत्स से बताते हैं। वत्स का वंशज कुबेर था, जिसका जि, जिसका चतुर्थ पुत्र पाशुपत बाणभट्ट का प्रपितामह अर्थात बाबा थे। बाणभट्ट के पितामह का जन्म का नाम अर्थपति था। सॉरी, बाणभट्ट के पितामह का नाम अर्थपति था, जिनके ग्यारह पुत्र हुए। बाण के पिता का नाम चित्रभानु था। हर्षचरित के प्रथम तीन उच्छ्वासों के आधार पर आधार पर ही ये इनके वंश का वर्णन किया गया है। कहते हैं, इनकी माता राज्य देवी थी।
बाणभट्ट बाणभट्ट की, की माता जी जो है कहते इनके बचपन काल में ही बचपन काल में ही स्वर्गवास हो गया था। इनकी माता जी का बचपन काल में ही स्वर्गवास हो गया था। इनका लालन पालन जो है इनके पिता पिता ने ही किया। बाण अभी चौदह वर्ष के ही थे कि इनके पिता इनके पीछे इनके लिए काफ़ी संपत्ति छोड़कर चले गए। युवावस्था का आरंभ और संपत्ति अत्यधिक होने के कारण बाण जो है संसार को माता पिता की मृत्यु के बाद संसार को देखने के लिए ये जंगल जंगल घूमने निकल पड़े। उन्होंने विभिन्न प्रकार के लोगों से संबंध स्थापित किया। अपने समवयस्क मित्रों व साथियों में बाणभट्ट ने प्राकृत के कवि ईशान, दो भाट, एक चिकित्सक का पुत्र, एक पाठक, एक स्वर्णकार, एक रत्नाकार, रत्नाकर, एक लेखक, एक पुस्तक वरक पुस्तकावरक, एक मार्ग, मार्दर्किक, दो गायक, एक प्रतिहारी, दो वेणीवादक, एक गान के अध्यापक, एक नर्तक, एक आक्षिक, एक नट नर्तकी तथा तांत्रिक एवं धातु विद्या में निष्णात आदि की गणना की है। कई देशों का भ्रमण करके बाणभट्ट ने अपने स्थान प्रीतिकूट लौट आते हैं। वहाँ रहते हुए उन्हें हर्षवर्धन के चचेरे भाई कृष्ण जी, कृष्ण का एक संदेश मिला। मिला कि कुछ चुगलखोरों ने बाणभट्ट की निंदा की है। इसीलिए वो तुरंत ही राजा से मिलने गए और दो दिन की यात्रा के पश्चात अजीरावती के तट पर राजा से मिले। प्रथम साक्षात्कार में बाणभट्ट को बहुत निराशा हुई, क्योंकि सम्राट के साथी मालवाधीश ने कहा था, अयम असौ भुजंगा। अर्थात ये वही सर्प है, ये वही दुष्ट है। आज तो बाणभट्ट ने अपनी स्थिति का स्पष्टीकरण किया और सम्राट प्रसन्न हो गए, उनकी उनको समझ लिया उन्होंने। सम्राट के साथ कुछ मास रहकर बाणभट्ट वापस लौटे और हर्षचरित के रूप में उनकी आत्मकथा का का गुणगान किया था। आत्मकथा लिखी, हर्षचरित नामक उपन्यास लिखा। बाणभट्ट की आत्मकथा ही समाप्त हो जाती है। कहते हैं बाणभट्ट के अंतिम समय के विषय में हमें कोई खास ज्ञात नहीं है, उसके विषय में कुछ विशेष पता नहीं चलता है। परंतु ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि बाणभट्ट जो है, बाणभट्ट को जो है राज संरक्षण मिला था और उन्होंने हर्षचरितम लिखकर उसका मूल्य उन्होंने चुका दिया था। बाणभट्ट का भूषण भट्ट तथा भट्ट पुलिंद नाम का पुत्र था। तो ये दो पुत्र थे उनके, जिसने बाणभट्ट की मृत्यु के पश्चात कादम्बरी को, कादम्बरी कथा को पूर्ण किया। अतः कादम्बरी के दो दो लेखक माने जाते हैं। ये तो हुआ उनका जीवन परिचय। काल के विषय में बाणभट्ट का काल निर्णय जो है के विषय में बताने में कोई भी कठिनाई नहीं होती है, क्योंकि हर्षचरित के आरंभ में बाणभट्ट ने हर्ष को राज करता हुआ, राज्य करता हुआ बताया है। हर्ष के वंश का वर्णन उदाहरण के रूप में प्रभाकर वर्धन और राज्यवर्धन ने निस्संदेह इस बात को सिद्ध करते हैं कि बाणभट्ट कन्नौज के सम्राट हर्षवर्धन 606 से लेकर 646 के राजकवि थे। बाणभट्ट का ये काल बाहरी साक्ष्यों के आधार पर, बाहरी साक्ष्यों आधार में भी समानता रखता है। बाणभट्ट का उल्लेख नवीं शताब्दी में अलंकार शास्त्र के ज्ञाता आनंदवर्धनाचार्य ने भी किया है। बाणभट्ट आनंदवर्धन से बहुत पहले के बतला, पहले हो चुके थे, ऐसा बतलाया जाता है, ऐसे प्रमाण मिलते हैं। वामन 750 ईस्वी में भी बाण का उल्लेख किया है। ये उन, इनका अतः इनको जो है राजा हर्षवर्धन के काल का ही माना जाता है। महाकवि बाणभट्ट ने कई एक रचनाएं की, जिसमें मुख्य रचनाएं जो हैं कादम्बरी और हर्षचरितम है।
मार्कंडेय पुराण के देवी महात्म्य के पर आधारित दुर्गा का स्त्रोत चंडी शतकम प्रायः इन्हीं की रचना मानी जाती है। लेकिन पार्वती परिणय इस रचना के विषय में कुछ संदेह है। इसको वामन का, वामन भट्ट बाण का बताया जाता है। शैली। एक विद्या, विद्वान आलोचक के अनुसार विश्व विशेषण बाहुल्य रचना में श्लेषमय अर्थों में तथा शब्दों के अनुपयुक्त अर्थों में प्रयोग में ही बाण का वैशिष्ट्य है। इनके गद्य में लालित्य है। लंबे समास समास श्ले, अलंकारों में श्लेष, उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, सहोक्ति, परिसंख्या और विशेषता, विरोधाभास का बाहुल्य मिलता है। जैसा कि आछोद सरोवर के उल्लेख से स्पष्ट है कि उनका प्रकृति वर्णन तथा अन्य प्रकार के वर्णन पर अधिकार है। बाणभट्ट का मानव प्रकृति का ज्ञान आश्चर्यजनक है। उनका कोई भी तत्व रहस्यमयी नहीं रहा है। ये ठीक ही कहा गया है, बाणो उच्छिष्टम जगत सर्वम। बाणभट्ट ने किसी भी कथनीय बात को नहीं छोड़ा है। कथनी का मतलब कहने योग्य, जिसके कारण कोई भी पश्चातवर्ती लेखक बाणभट्ट को अतिक्रांत न कह सका। बाण ने किसी वर्णन को अछूता नहीं छोड़ा है। उन्होंने जो कुछ कह दिया उसके आगे कहने को या बहुत कुछ कहने को शेष नहीं रह जाता है। बाणभट्ट ने जितनी सुंदरता, सहृदयता, सूक्ष्म दृष्टि से बाह्य प्रकृति का वर्णन किया है, उतनी ही गहराई से अंतः प्रकृति और मनोभावों का विश्लेषण किया है।
प्रातः काल का वर्णन, संध्या काल का वर्णन, शूद्रक का वर्णन, शुक का वर्णन, चांडाल कन्या का वर्णन आदि आदि में बाणभट्ट ने वर्णन ही नहीं किया, बल्कि प्रत्येक वस्तु का सजीव चित्रण किया है। अर्थात उसका सजीव चित्रण सामने चित्र उपस्थित हो जाता है अध्ययन करने पर। चंद्रापीड़ को दिए गए शुकनासोपदेश में कवि की प्रतिभा तो चरम उत्कर्ष पर चरम उत्कर्ष पर परिलक्षित होती है। बाणभट्ट की, की लेखनी जो है भावनाओं में बहती हुई सी प्रतीत होती है। शुकनासोपदेश में ऐसा प्रतीत होता है मानो सरस्वती साक्षात मूर्ति होकर के ही बोल पड़ी हूँ। प्रत्येक वर्णन में विषय का सांगोपांग वर्णन मिलता है। भाषा का सामंजस्य, भावानुकूल भाषा का प्रयोग, अलंकारों का सुसंयत प्रयोग, भाषा में आरोह अवरोह तथा समासयुक्त पदावली के पश्चात लघु पदावली आदि गुण विशेष का गुण विशेष रूप से प्राप्त होते हैं। श्लेषमूलक उपमा का प्रयोग, विरोधाभास, परिसंख्या के प्रयोगों में क्लिष्टता, क्लिष्टता मने कठिनाई, कठोरता, दुर्बोधता, जानने में कठिनाई होना और बौद्धिक परिश्रम आदि अधिक करना पड़ता है, अधिक है। कहीं कहीं वर्णन इतने लंबे हो गए हैं कि ढूँढने पर भी क्रियापद बड़ी कठिनाई से मिलते हैं। कारण उसका लंबे लंबे समास। महाश्वेता दर्शन में एक वाक्य सड़सठ पंक्तियों का है और कादम्बरी दर्शन में एक वाक्य बहत्तर पंक्तियों का है। विशेषण के विशेषणों की परंपरा इतनी लंबी है कि मूल क्रिया जो होती है वो कहीं खो गई हो, ऐसा प्रतीत होने लगता है अध्ययन करने पर। ऐसे वर्णों में वर्णन का स्वास्थ्य रह जाता है और कथा प्रवाह पद, कथा का जो प्रवाह है वो पद पद पर, कदम कदम पर प्रतिहत हो जाता है, रुक रुक जाता है, रुक रुकता रुकता सा प्रतीत होता है।
बाणभट्ट का भाव एवं कल्पना पर अद्वितीय अधिकार है। उनके वाक्यों की लंबाई असाधारण होते हुए भी मनोरंजक तथा उत्कृष्ट है। बाणभट्ट की कृतियों में भावों की समृद्धता एवं अभिव्यक्ति की प्रचुरता होने से वे सहृदयों के हृदय पर प्रभाव डालती है। वस्तुतः ठीक ही कहा गया है, वाणी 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 बभूव, वाणी वाणी बभूव। निष्कर्ष रूप में कहा जा सकता है कि महाकवि बाण संस्कृत साहित्य के अद्वितीय रत्न हैं। गद्य के क्षेत्र में तो संस्कृत का कोई भी कवि इनके समक्ष नहीं ठहरता है। इनकी रचनाओं में नए नए प्रयोग हैं। विदग्धता की अथवा विदग्धता की संस्कृत का की मधुरिमा इनकी रचनाओं में नए नए प्रयोग, विदग्धता की मधुरिमा, अलंकारों का चमत्कार, रस की रमणीयता, भाषा की विविधता सब जगह विद्यमान है, सर्वत्र मिलती है। आत्मकथा आत्मकथा ऐतिहासिक, आत्मकथा ऐतिहासिक वर्णन, कथा गुम्फन, चरिचित्रण, दृश्य वर्णन, प्रकृति चित्रण तथा शास्त्रीय ज्ञान आदि के क्षेत्र में बाण ने अपनी कला का कला का सुंदरता के साथ प्रदर्शन किया है। बाण के सुंदर काव्य को आदर्श बताते हुए हर्षचरित में कहा गया है, नवो अर्थो जातिर्ग्राम्या श्लेषो अक्लिष्टः स्फोट रसः स्फुटो रसः विकटाक्षर बंध बंधश्च पदबंधश्च कृत्स्नम एकत्र दुष्करम। इन्होंने पांचाली रीति का प्रयोग किया है। इस श्लोक, ये श्लोक पांचाली रीति की परिभाषा के रूप में जाना जाता है। धन्यवाद। आज बच्चों बस बाणभट्ट का परिचय, उनकी रचनाएं और बाणोच्छिष्टम जगत सर्वम और शैली आदि विषय में बताया आपको। इसको पढ़िएगा, लिखिएगा, फिर दिखाइएगा। धन्यवाद।